Hi everyone, this is Pawan Sharma. कैसे हैं आप? आज निफ्टी ने गैप अप ओपन किया। जब भी मार्केट गैप अप ओपन करे या गैप डाउन ओपन करे, आपको मार्केट को कैसे हैंडल करना है, चलिए मैं आपको बताता हूं। देखिए, अगर आज का पूरा दिन याद करें तो मार्केट ने ये गैप अप किया, लगभग 60-70 पॉइंट के आसपास का गैप अप था। आपको करना क्या है, आपको चार्ट को 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर चेंज कर देना है, टाइम फ्रेम, ठीक है। हमने ये पहला कैंडल हमने 15 मिनट पे किया। उसके बाद में आपने उस 15 मिनट के ब्रेकआउट पे, मतलब ब्रेकआउट या तो वो ऊपर की तरफ ब्रेक करे या नीचे की तरफ ब्रेक करे, आपको वहां पर ट्रेड अपना लेना है। इसके साथ में एक छोटा सा मैं स्टार लगा रहा हूं। स्टार क्या है, मान लीजिए अगर इमीडिएटली जहां भी आपको लग रहा है कि ये 15 मिनट का टाइम फ्रेम है, इसी के आसपास अगर हमारा प्रीवियस कोई सपोर्ट है या कोई रेसिस्टेंस है, उसको बिल्कुल भी इग्नोर आपको नहीं करना है। हमारे पास दो तरह के सपोर्ट आएंगे, एक आएगा जिसको आप प्राइस बोलते हैं, दूसरा आएगा जिसको आप इंडिकेटर बेस या फिर मैं कहूंगा आपके हॉरिजॉन्टल लाइन या ट्रेंड लाइन बेस्ड आपके जो सपोर्ट रेसिस्टेंस होते हैं वो होते हैं। तो अगर आपको याद हो, आज 15 मिनट के ब्रेकआउट के बाद में इस कैंडल से हमें ब्रेकआउट मिल गया। उसके बाद में हमने ट्रेड क्यों नहीं लिया पुट साइड में, रीजन बीइंग कितने लंबे टाइम से 21,580 से लेके 21,600 का हमारे पास सपोर्ट आ रहा था, वहां से वापस भागा। तो आप यहां पर बाय ऑन डिप कर सकते हैं, लेकिन कभी-कभी हम यहां पर भी वो कॉन्फिडेंस शो नहीं कर पाते हैं। रीजन अभी एक बाउंस बैक हुआ है, क्या पता थोड़ा सा कैंडल जाने के बाद में फिर से आ जाए। फिर हम क्या करेंगे, हमारा यहां ट्रेड बनता है। मैं हमेशा कहता हूं कोई भी ट्रेड अगर आपको लेना है, कोई भी ट्रेड अगर आपको ट्रेड करना है तो छोटा सा आपको सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी। तो यहां से कोई हमें सपोर्ट नहीं मिला ना, सीधा भागता चला गया। उसके बाद इसी रेंज को ब्रेक किया और यहां से आपके पास सपोर्ट आया। तो आपका जो एंट्री हुआ वो था 21,675 का और आपका जो हाई बनाया वो था 21,725। बस यही एंट्री आपको मिलेगी। उसके बाद में आपको ये चेक करना है कि आपका रेसिस्टेंस कहाँ है। ओआई बेसिस पे हमने फाइंड किया था कि हमारा रेसिस्टेंस 21,700 पे अवेलेबल है। ये ओआई आपको मिलेगा ऑप्शन चेन से। आप ऑप्शन चेन को थोड़ा समझना शुरू कर दीजिए। आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो आपको ऑप्शन चेन के बारे में पता होना चाहिए। अगर थोड़ा सा आइडिया लेना है तो ये आपको वीडियो मिल जाएगा हमारे गैलरी से, जिसका थंबनेल मैं ऊपर डाल रहा हूं। इसको आप देखेंगे तो आपको ऑप्शन चेन 70 टू 80% समझ में आएगा। उसके बाद आपके खुद की प्रैक्टिस है। तो आपने हमने देखा कि ओआई पे मैक्सिमम रेसिस्टेंस अवेलेबल था। ये मैंने आपको टेलीग्राम पे पोस्ट किया था, तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल, वहां जाके ज्वाइन कीजिएगा। उसके अलावा आपको हमारी वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा और कुछ डीमेट अकाउंट्स के लिंक हैं, उनको भी आप यूज कर सकते हैं अगर आपको उनके अकाउंट ओपन कराने हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स, तो यार अभी जाके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। जो भी नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन उसके बाद ही आपके पास में आएगा। और सिर्फ ऐसा करके आप हमारे चैनल को बहुत सपोर्ट करते हैं, जिसकी हमें काफी जरूरत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे मैं कह रहा था, कि ये हमें रेसिस्टेंस मिला, तो यहां से फिर हमें अपना प्रॉफिट बुक करना पड़ेगा। कभी-कभी ये सिचुएशन आपको मिलेगी कि छोटे सा आपको प्रॉफिट मिलता है, हम बड़ा प्रॉफिट नहीं कमा पाते हैं, बट यहां से जो सेल ऑन राइज बन रहा था वो बहुत अच्छा बन रहा था और उसके बाद जो फॉल आया तो देखिए यहां से लेकर नीचे तक 520 का हमारे पास फॉल आ गया। अब ओवरऑल सिचुएशन आपको समझ में आ गई, ये हमने गैप अप के बेसिस पे किया। इसी तरह से अगर गैप डाउन ओपन करता है स्टॉक तो 15 मिनट, उसके बाद में यही और यही। और मैं जितना आपको रेसिस्टेंस, जैसे मैं ये बार बार आपके लिए प्लॉट करता हूं ना, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जैसे अब आपको यहां दिखाई दिया, मैं सब डिलीट कर रहा हूं ये वाला पार्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके स्टॉप लॉस यहां बनते हैं। मैं बड़े स्टॉप लॉस को प्रेफर नहीं करता हूं, कई बार मजबूरी में लेने पड़ते हैं, लेकिन मैं बता देता हूं कि ये आपका रिस्की ट्रेड रहेगा। हमेशा छोटे प्रेफर करें, जैसे नीचे गिरा यहां पर, ये आपका एंट्री बहुत अच्छा बना, यहां से ऐसे गिरेगा। सिमिलर वे में आपको गैप डाउन को हैंडल करना है। इतना करेंगे आपको कभी भी लाइव मार्केट में परेशानी नहीं होगी। अब इसी को अगर मैं कल के लिए बताऊं तो आपको करना क्या है, यहां पर अब आपको 30 मिनट टाइम फ्रेम पर आना है। 30 मिनट क्यों आना है मैं आपको बताऊंगा, कभी-कभी चार्ट को थोड़ा सा ज्यादा स्क्वीज करके देखना पड़ता है हमें। 30 मिनट टाइम फ्रेम पर चेक करेंगे तो यहां पर बार-बार इन्हीं लेवल को निफ्टी हिट कर रहा है और इन्हीं लेवल पे रेसिस्टेंस फेस कर रहा है। सो हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास 21,800 का रेसिस्टेंस है और मार्केट उससे काफी नीचे आ चुका है और अपने सपोर्ट लेवल को जो 21,500 का है बार बार हिट कर रहा है और ये होता है वीकनेस का साइन। अगर ऊपर की तरफ हिट करेगा तो ये साइन होता है स्ट्रेंथ का, नीचे की तरफ हिट करेगा तो वो साइन होता है वीकनेस का। तो अब हमारे लिए यही लेवल रेडी होता जा रहा है कि हमारा कोई भी अगर ये लेवल ब्रेक हो जाएगा, कल भी हमने डिस्कस किया था कि हमारे पास सपोर्ट पे स्टॉक है और याद रखें जब भी स्टॉक, ये एक बॉल है मेरे पास में, मान लीजिए ये एक छोटा सा आ, मेरे पास में ऑब्जेक्ट है, अगर मैं इसको गिराता हूं ये आ, टेबल पे तो ये क्या करेगा, टेबल से बाउंस करेगा। लेकिन अगर इस ऑब्जेक्ट को मैं गिराता हूं और टेबल को हटा देता हूं तो कहां गिरेगा, ये नीचे गिरेगा। सेम वे जब स्टॉक का प्राइस कहीं गिरता है तो अपने सपोर्ट लेवल को टच करता है तो वहीं से बाउंस बैक आपको मिलता है। इस चीज के लिए कभी मिस मत कीजिएगा, क्योंकि कई बार आपको लगता है कि अरे सपोर्ट लेवल पे आ गया तो बाउंस क्यों, सपोर्ट से ही बाउंस होता है। और एक बाउंस सस्टेन कर गया ठीक है, दूसरा बाउंस सस्टेन कर गया ठीक है, तीसरा बाउंस जनरली हम नहीं कहते कि बाउंस करेगा, उसके बाद तो स्टॉक नीचे आना शुरू हो जाता है। जैसे अभी ऑलरेडी हम दो बार देख चुके हैं, एक ही हो गया एक दूसरा हो गया। आज मैं कह रहा हूं कि अब वीकनेस शुरू हमें दिखनी शुरू हो गई है। ये दो बहुत कॉमन है, आराम से आपको एक दो देखने को मिल जाएंगे, कभी कभी तीन तक भी चला जाएगा, लेकिन उसके बाद अगर जाता है समझ जाइएगा मार्केट में उस लेवल को ब्रेक करने की काफी कोशिश किया जा रहा है और स्टॉक नीचे गिरेगा। तो अगर आप स्टॉक नीचे गिरा तो हम इसे कैसे हैंडल करना है, चलिए बात करते हैं। देखिए आज की जो क्लोजिंग है वो है 21,544 की, 21,544। हमारा रेसिस्टेंस कहाँ है 21,580, या मैं कहूंगा यहां से आपके 570 भी बन जाएगा, 70। नीचे की तरफ आपके पास सपोर्ट कहां निकल के आ रहा है फाइव ट्वेंटी से लेके फाइव हंड्रेड, ये दो लेवल हैं इसके ऊपर ऐसे। तो गैप डाउन होगा तो आपको ऐसे हैंडल करना है या फिर ऐसे हैंडल, मतलब आपको नीचे से भी हो सकता है ना ऊपर जाए, तो ये आपका सेल बनेगा इन लेवल को ब्रेक होने के बाद में। और कोई कंडीशन ऐसी आती है कि गैप अप ओपन होता है तो आपको ऐसे हैंडल करना पड़ेगा, तो इस बेसिस पे आपका बाय बनेगा। तो यहां पर आप कॉल बाय कर सकते हैं और इस सिचुएशन में आपका पुट बाय बनेगा इन लेवल के ब्रेक होने के बाद में। ना तो कल आप कोई सेल ऑन राइज करेंगे अंटिल जब तक आपके पास, जैसे आज यहां दिख रहा था इस टाइप की सिचुएशन दिखेगी, डेफिनेटली कर सकते हैं, अदरवाइज जंप मत कीजिएगा सेल ऑन राइज करने के लिए, ना ही कोई बाय ऑन डिप करने की कोशिश करें। रेंज ब्रेकआउट पे अगर स्टॉक आता है तो बढ़िया वाली मूवमेंट आपको देगा, क्योंकि उसके बाद में एक ही डायरेक्शन पकड़ी जाएगी जिसके साथ में आप अपना फ्लो कर सकते हैं। इस कंडीशन में क्या होता है, बड़े प्रॉफिट है। आप क्या करते हैं, छोटे छोटे दस ट्रेड लीजिएगा, दस ट्रेड, मैं कहता हूं कई बार तो बीस बीस ट्रेड लेते हैं लोग, और आपका एक trade is equal to twenty trades. ये अगर आप वेट करेंगे, पहली बात तो टेंशन कम, सिरदर्दी कम, प्रॉफिट लगभग बराबर, आपके खर्चे कम, ब्रोकरेज कम जनरेट होगी। तो वेट कीजिए, अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और इन लेवल को मैच्योर होने दीजिएगा, सपोर्ट रेसिस्टेंस फेस होने दीजिएगा, अच्छा प्रॉफिट मिलेगा निफ्टी के अंदर। बात करते हैं बैंक निफ्टी के बारे में। देखिए ये भी सपोर्ट लेवल है जो मैं आपको अभी बता रहा था ना कि आपको अपने लेवल मार्क करने हैं। तो देखिए उसने वहीं पर उसी लेवल को टच किया और यहां से नीचे गिरा। उसके अलावा 48,000 पे काफी अच्छा सपोर्ट अवेलेबल है, सॉरी रेसिस्टेंस अवेलेबल है इन टर्म्स ऑफ ओआई। तो इन चीजों को कभी मिस मत कीजिएगा। अब नीचे की तरफ क्या है हमारे पास, अगर नीचे की तरफ देखता हूं मैं तो ये कुछ आपको ऐसा नजर आएगा। मैं थोड़ा सा इसको स्क्वीज कर देता हूं and if you look at here, exactly इन्हीं लेवल्स को पहले भी रेसिस्टेंस की तरफ फेस किया, उसके बाद यहां पर सपोर्ट बनाया, यहीं पे आ गिरा। और ये जो लेवल निकल के आ रहा है, ये निकल के आ रहा है फोर्टी सेवन टू हंड्रेड। तो फोर्टी सेवन टू हंड्रेड ऊपर की तरफ फोर्टी सेवन थ्री फिफ्टी का लेवल है। अभी ये क्लोजिंग कहां पर है मैं देख लेता हूं एक बार, ये आपकी है टू फोर्टी टू। तो ये लेवल अगर ब्रेक करता है बैंक निफ्टी तो आप क्या करेंगे, आप इसको पुट बाय करेंगे। यहां पर थोड़ा सा वेट करेंगे, 9:45 से पहले कोई ट्रेड मत लीजिएगा और 9:45 तक 15 मिनट का 15 मिनट का टाइम फ्रेम लेकर चलिएगा। जब ट्रेड नहीं लेना तो छोटे टाइम फ्रेम को क्यों आप प्लॉट करते हैं, बड़े टाइम फ्रेम को प्लॉट कीजिए ना, अच्छा चार्ट दिखेगा, आपको समझ में भी ज्यादा आएगा, आपको लेवल्स भी क्लियर नजर आएंगे। जब ट्रेडिंग के लिए आप रेडी हो जाते हैं 9:40 पे, तब अपना 5 मिनट पे 3 मिनट पे कर लीजिएगा, उससे पहले 15 मिनट कीजिए। Trust me you will feel, आपका लगेगा बहुत प्रेशर आपका कम हो गया, क्योंकि आपको लेवल क्लियर नजर आने शुरू हो गए। और ये लेवल मैं कहूंगा यहां पर आपको एक सिचुएशन और भी हो सकती है, हो सकता है कि आपको 300 पे भी एंट्री मिल जाए, बट ये एंट्री ठीक लग रहा है क्योंकि यहां पर अगर आप देखेंगे ये वाले लेवल्स, मैं इनको मान के चल रहा हूं कि ये लेवल्स आपको पहले भी इन्हीं लेवल्स के आसपास आए हैं, तो इसके ऊपर जाता है ऐसे या फिर ऐसे मिलता है तो आप यहां पर कॉल बाय करेंगे। ये दोनों लेवल काम कर रहे हैं और वीकनेस बढ़ती जा रही है, इसीलिए इंट्राडे में अपने आप को रखिएगा। और कल हमारा बैंक निफ्टी का एक्सपायरी डे है, तो आप चाहें अगर गैप अप या गैप डाउन हो तो डेफिनेटली मैं कहूंगा रेंज ब्रेकआउट आपका बढ़िया मोमेंटम लेगा, वहां पर आपको नेकेड ट्रेड भी अलाउड है, ले सकते हैं प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट। ये रहेगा हमारा बैंक निफ्टी में। फाइनेंशियल निफ्टी देखिए, फाइनेंशियल निफ्टी में भी हमने पहले ही लेवल्स को मार्क किया हुआ है, ये लेवल्स मार्क हैं हमारे, और यही लेवल देखिए आज भी उससे पहले भी हिट हुआ था। अब ये जो लेवल आएगा ये निकल के आ रहा है, if I just say this level is coming around, ये आ जाएगा तो काफी ऊपर हो जाएगा वैसे तो ये टू वन नाइन्टी सेवन का ट्वेंटी वन वन नाइन्टी सेवन, तो ये रेसिस्टेंस ही बनेगा हमारे लिए। और आज का जो लो बना था वो था ट्वेंटी वन वन सिक्सटी, तो नीचे का लेवल हमारा है ट्वेंटी वन वन सिक्सटी, ऊपर का लेवल ये हमारा जो लेवल है ये तो ट्वेंटी वन थ्री हंड्रेड के अराउंड है। तो हम क्या कर सकते हैं, इसी को हम टारगेट मान के चलें। देखिए अगर इसको चेक करेंगे थ्री हंड्रेड के आसपास, सीधा कैंडल तो भागेगा नहीं, थोड़ा बहुत तो वेट करेगा, तो ये हमारा टारगेट हो जाएगा। एंट्रीज में हमारी कहाँ बनेगी, एंट्रीज में बन रही हमारी इस लेवल पे, विच इज, इसको थोड़ा सा और चेंज करें नीचे की तरफ तो मुझे लगेगा दिस वन ट्वेंटी वन टू थर्टी, इसके ऊपर आपका कॉल बाय बनता है। और ये जो लेवल है ये ब्रेक होने के बाद आपका पुट बाय बनेगा। यहां पर अगर आपको लगता है कि ऊपर जाता है, एक सडन बाइंग आती है, तो सेल ऑन राइज यहां पर बनेगा आपका ट्वेंटी वन थ्री हंड्रेड पे। तो ये लेवल आपके काम करेंगे फाइनेंशियल निफ्टी के अंदर। देखिए अगर रेंज ब्रेकआउट की बात करें, आज के ट्रेड को उसके अकॉर्डिंगली देखेंगे तो ये हमारा फर्स्ट कैंडल था, ये वाला फर्स्ट कैंडल था, तो हमने यहाँ पे पिक किया और ये उसका, तो अगर आप ध्यान से देखिएगा यहां पर आपको एक अच्छा सा सेल मिला और दूसरा आपको इस वाली कैंडल पे सेल मिला, और यहां से तो 1035 से लेकर आपको कितना मिला 11120, तो 15 पॉइंट का आपके पास में यहां से फॉल आया। अच्छा ट्रेड है, बढ़िया आपको रिजल्ट मिलेगा अगर आप ऐसे ही आगे करके चलेंगे। और दो बार कंफर्मेशन आ गई, एक यहां पर एक यहां पर। उसके बाद आप देखिएगा ये था टोरेंट पावर। टोरेंट पावर में देखिए पूरा दिन उसने, ये हमारा फर्स्ट कैंडल था, तो आपने क्या किया, ये हमारा फर्स्ट कैंडल का हाई था और ये फर्स्ट कैंडल का हमारा लो था। तो आइडियली अगर आप देखेंगे उसी के बीच में सारा ट्रेड चला गया। अगर आपने ट्रेड लिया भी, अगर बहुत बड़ी कैंडल बनती है अवॉइड कीजिए, क्योंकि ये इंडिकेट करता है मार्केट आज बहुत वॉलेटाइल होने वाली है। उसके अलावा अगर आप चेक करेंगे अंबुजा सीमेंट को, देखिए यहां से इधर कहीं बन रहा है ट्रेड, कहीं नहीं बन रहा। अगर कहीं बनता भी है तो माइनर सा स्टॉप लॉस बनेगा, इसको अडॉप्ट कीजिएगा, बहुत अच्छे आपको ट्रेड मिलेंगे। उसके अलावा चेक करते हैं गुजरात गैस में, देखिए गुजरात गैस में ये हमारा फर्स्ट ये रहा और इसके ऊपर देखिए हमारा ये रहा। तो आपका कहाँ ट्रेड बनेगा, आपका ट्रेड या तो इधर बनता है या फिर आपका ट्रेड इस वाली कैंडल पे बनेगा, या फिर आपका ट्रेड बनेगा लगभग मैं कहूंगा आपका ट्रेड यहां पर बनेगा और यहीं पर आपका एग्जिट हो जाएगा, सेकंड एंट्री आपके इधर आएगी। तो ये था हमारा गुजरात गैस के अंदर। अगर कल के ट्रेड्स की बात करें तो पहला पिक है हमारा अपोलो टायर। अपोलो टायर में देखिएगा मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूं, ये हमारा वन डे टाइम फ्रेम का चार्ट है, इसको अगर चेक करेंगे तो आपको ये एक फॉल अटेम्प्ट, दूसरा और अटेम्प्ट, और देखिए अच्छा खासा वॉल्यूम का भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ये है आपका 471 से लेके 472 का। ये अगर ब्रेकआउट कर देता है तो यहाँ पर आपका बाय इनिशिएट होगा और 465 का लेवल जो है वो आपका अगर 30 मिनट टाइम फ्रेम पर लगेगा तो आपको कुछ ऐसा नजर आएगा, ये कुछ ऐसा। तो यहाँ ब्रेक होने के बाद में आपका सेल इनिशिएट होगा अपोलो टायर में। मैक्सिमम स्टॉप लॉस आपका चार रुपए का होना चाहिए, उससे बड़ा स्टॉप लॉस मत रखिएगा। उससे पहले तीन रुपए का भी रखेंगे, जैसे मैंने कहा पेशेंस रख के वेट करेंगे, काफी अच्छी एंट्री मिलेगी। ये रहेगा आपका अपोलो टायर। अगला ट्रेड मेरे पास में है GSPL, गुजरात स्टेट पेट्रोकेमिकल्स। तो यहाँ पर हमने ये हमारे पास में है और ये हमारे पास, देखिए सपोर्ट क्या कर रहा है, ये बार बार जैसे मैं अभी बताया था कि हिट कर रहा है नीचे की तरफ, ये सपोर्ट निकल के आ रहा है आपका 324 के आसपास, 324, 325। तो आप क्या करेंगे, 325 के नीचे सेल करेंगे, उसमें पहला टारगेट आपका 322 रहेगा। ऊपर जाता है तो आपको 330 के ऊपर आपका यहाँ पर बाय इनिशिएट होगा और उसके नीचे सेल। तो इसमें आपके टारगेट रहेंगे 33 और 36 के, और नीचे की तरफ देखेंगे 319 के। यहाँ भी आपका मैक्सिमम स्टॉप लॉस होना चाहिए तीन रुपए का। और ये आपका मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि यहाँ से बाउंस बैक करता है तो भी अच्छा, और इसको फर्दर ब्रेक करता है तो भी अच्छा। तो दोनों कंडीशन में लेवल हमारे लिए प्रॉफिट लेकर आएंगे इंट्राडे में जीएसपीएल। हमारा अगला ट्रेड रहेगा LIC housing finance. LIC housing finance में मैं फिर से आपके लेवल्स प्लॉट कर रहा हूं, तो लेवल्स आपके ऐसे प्लॉट होंगे और 30 मिनट टाइम फ्रेम पर ये ज़्यादा क्लियर नजर आएगा। इसको हम ऐसे करते हैं and you will find here, ये देखिएगा ये लेवल्स मैंने यहाँ प्लॉट कर दिए हैं। इधर मैक्सिमम जहां पर हमारे पास सपोर्ट है, ऊपर से एक लाइन ड्रॉ कीजिएगा जो रेसिस्टेंस बनाएगा, वैसा आपका ये बन जाएगा आपका पूरा पूरा ट्रेड। और हल्का सा अब लास्ट लेवल्स को यहाँ चेक कीजिएगा, दो बार हिट किया ना, ये इसको ब्रेक करता है तो बाय और इसको ब्रेक करता है तो सेल। तो ये आपका बनेगा 558, जिसमें आपका पहला टारगेट 550 के आसपास बनेगा, और ऊपर ब्रेक करता है तो आई थिंक ये आपका 565 के ब्रेक होने के बाद में लेवल एक दो रुपये ऊपर नीचे हो सकता है। ध्यान रखिएगा, उसको इन्हीं लेवल पे आप एक बार जाने दीजिएगा, सपोर्ट लेते हैं बाय कीजिएगा, नीचे आता है रेसिस्टेंस फेस करते हैं, आप LIC housing finance में सेल ले सकते हैं। मैक्सिमम स्टॉप लॉस पांच रुपए का, चार में भी काम चले तो अच्छा रहेगा। अगला स्टॉक है मेरे पास केनरा बैंक। केनरा बैंक को देखिएगा, केनरा बैंक में ये वाला पार्ट देखिएगा, इन्हीं लेवल्स को केनरा बैंक ने पहले भी डिफाइन किया था, मतलब यहाँ से ही देखें, और यही लेवल आज वापस आके रुक गए हैं। तो ये लेवल निकल के आ रहे हैं 447 का। तो आप क्या करेंगे, इसको ऐसे और ऐसे बाउंस करता है तो 452, नीचे ब्रेक करता है तो 448 से लेके 447, जैसे मैंने कहा एक दो रुपये चलेगा। ये लेवल आपका काम करता है बाई के लिए और ये लेवल आपका काम करेगा सेल के लिए। यहां भी इंडिकेशन बता रहा है कि इसके नीचे अच्छा फॉल हमें देखने को मिलेगा केनरा बैंक में, और बाउंस करता है तो एक बार वापस से आपको 460 के लेवल आपको टच होते नजर आएंगे। उस बेसिस पे यहाँ पर आप अच्छा इसके अंदर वॉलेटिलिटी होती है तो आप ऑप्शन में भी ट्रेड कर सकते हैं। तो ये रहेगा हमारा केनरा बैंक। तो ये है हमारी कल के एनालिसिस। और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। लाइक कम हो गए हैं थोड़ा सा यार, लाइक बटन पे जरूर प्रेस कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, until then take care, have a nice day, bye bye.